जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC GD का जो नया notification निकला है उसके बारे में। इस वीडियो के दौरान आपको पता चल जाएगा कि आपका एप्लीकेशन स्टेटस कैसे चेक करें। बहुत सारे साथियों का मानना है कि मेरा कैंसिल हो गया, उसके बारे में बात करें और बात करेंगे कौन-कौन की रीजन का निकला है उसके बारे में। तो सारे मैं विस्तार से बताने वाला हूँ इस वीडियो में, तो स्किप ना करके पूरे अंत तक देखिए, आपको बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल कर दीजिए, क्योंकि हर तरह की जॉब की notification आपको इस माध्यम से पता चल जाए। वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले आपको आना पड़ेगा गूगल क्रोम में। गूगल क्रोम में आने के बाद आपको टाइप करना पड़ेगा S S C dot N I C dot in. इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन पे प्रोवाइड कर दूंगा। तो आने के बाद आपको कुछ ऐसे पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पर आपको थ्री डॉट पे क्लिक करके डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करना होगा, इसलिए आपको ऐसे इंटरफेस आ जाएगा। आने के बाद आपको यहाँ पर एडमिट कार्ड पे क्लिक करना पड़ेगा। एडमिट कार्ड पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका रीजन साइट खुल ओपन हो जाएगा, जहाँ पर आप देख सकते हैं eastern Karnataka, south, north east, western Madhya Pradesh, central, north, तो नॉर्थर्न रीजन। तो पहले बता दूं कि सिर्फ अब सेंट्रल रीजन का ही डाउनलोड हो रहा है, बाकी सब का जो रीजन है वो बाद में डाउनलोड होगा, तो इसलिए आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। तो यहाँ पर हम दिखा देते हैं सेंट्रल रीजन। सेंट्रल रीजन पे क्लिक करने के बाद इसके लिए आपको ऐसा पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पर आपको इसको काट देना है। काट देने के बाद आपके सामने यहाँ पर आप देख सकते हैं status application of constable GD central arm police force का जो ये जो notification है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको प्रोसीड now पे क्लिक करना होगा। प्रोसीड now पे जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने एडमिशन सर्टिफिकेट स्टेटस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर मैं बता दूं, फॉर ऑनलाइन एप्लीकेशन ओनली, अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन आईडी है तो यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आईडी डालना होगा। उसके बाद आपका जो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डाल देना होगा। यहाँ पर आपका डेट, यहाँ पर आपका डेट, मंथ, ईयर डालना होगा। उसके बाद आप कौन सी सिटी के लिए आप अप्लाई किए थे वो यहाँ पर डालना होगा। उसके बाद आपका ये जो कैप्चा कोड है यहाँ पर डालना होगा। डाल देने के बाद सर्च पे क्लिक करके आप अपना स्टेटस देख सकते हो। नहीं तो अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन आईडी नहीं है तो आपका सिर्फ नाम डालना पड़ेगा, आपका पिताजी का नेम, डेट ऑफ बर्थ, आप कौन सी स्टेट के लिए एग्ज़ाम के लिए आपने अप्लाई किया था वही डालना पड़ेगा। आपका यहाँ पर कैप्चा कोड डालने के बाद आपको यहाँ पर सर्च पे क्लिक करेंगे। तो मैं यहाँ पर सारे डालने के बाद आपके सामने ऐसा ओपन हो जाएगा। मैं नाम, फादर नेम और रजिस्ट्रेशन नंबर हाइड कर चुका हूँ। यहाँ पर आपका स्टेटस देख सकते हैं, फॉर्म एक्सेप्टेड। तो मेरा फॉर्म एक्सेप्टेड हो गया। अगर आपके सामने कुछ ऐसा ओपन हो जाए कि आपका फॉर्म रिजेक्टेड है तो आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। क्या करना है इसके लिए मैं आपको एक बताता हूँ कि आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। आप चेक करते रहिए, साइबर के प्रॉब्लम के थ्रू आपको ऐसे हो सकता है, नहीं तो आप मेल कर मेल कर दीजिए SSC GD का जो है उसमें आपको पता चल जाएगा। और जिन लोगों का रीजन का अभी तक स्टेटस चेक नहीं कर सकते, इसके लिए परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। आपका रीजन का जब चेक होने वाला है तो मैं आपको सूचना कर दूंगा, इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, उसके आपको जल्दी पता चले। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।